Assalamu alaikum and very warm good morning to all my lovely students of class 4th. Students, today we are going to do the recapitulation of chapter number 6, 7 and 8. Why? Because these chapters are related with each other. ये एक दूसरे से correlated है ना, तो उनको हम उसका रिकैपुलेशन मैं आपको एक साथ दे रही हूँ, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में भी आ जाएगा और आपके कोई क्वेश्चंस हो तो आप मेरे को पूछ भी सकते हो। ओके, तो the six chapter is, chapter number six is Omana's journey, chapter number seven is from the window and chapter number eight is reaching grandmother's house. Now we will go one by one. Now your sixth chapter is Omana's journey. Okay, देखा आपने स्क्रीन में दिख रहा है ना ओमाना जर्नी। अब ओमाना की जर्नी में ओमाना ने क्या लिखा है, अपनी जर्नी के बारे में एक लेटर लिखा है। किसको? अपनी फ्रेंड को, राधा को। वो लोग पहले क्या था, एक साथ कहाँ जाने वाले थे? They were going to the Kerala for the vacation. वो केरला जाने वाले थे वेकेशन के लिए, पर राधा बाइसिकल से गिर गई। She fell down from the bicycle and she met with an accident. She got the fracture in her leg and doctor said her to take the rest of six weeks, so she can't go. अब जो राधा है वो ओमाना के साथ में नहीं जा सकती है। So Radha's mother she suggested Omana to write a diary. वो राधा की मदर ने ओमाना को क्या बोला कि तुम डायरी लिखो और उसमें सारा डिस्क्रिप्शन दे देना, तो जब तुम वैकेशन से लौट के आओगी तो राधा उसको पढ़ के तुम्हारी जर्नी के बारे में पता कर लेगी। Okay student, so now open your text book page number forty eight, forty eight. Now you can see the picture. मैंने आप इसमें इस चैप्टर के रिकैपुलेशन में मैंने सिर्फ पिक्चर्स रखे हैं और पिक्चर्स के ही हिसाब से मैं आपको सब चीज़ समझा दूंगी। Okay student, no writing work I have kept. You can keep the text book with you. आप टेक्स्ट बुक सामने रखो। अभी ये कौन सा सीन है? It is a scene of a platform. और ओमाना और उसकी फैमिली सब कहाँ आ गए हैं? प्लेटफॉर्म पे आ गए हैं। वो ट्रेन के ऊपर में चढ़ने वाले हैं और उनकी ट्रेन कहाँ से स्टार्ट हुई? It has started from the Gandhidham. और बहुत रश है, लोग एक दूसरे को धक्के मार के ऊपर नीचे चढ़ रहे हैं। बहुत मुश्किल से मैनेज करके ओमाना और उसकी फैमिली जो थी वो ट्रेन पे चढ़ पाई। This is a scene of a railway platform. Now you can see the second picture. अभी सेकेंड पिक्चर में आप क्या देख रहे हो कि जैसे ही ओमाना है, उसके फादर और उसकी मदर वो लोग बैठे हुए हैं और टिकट चेकर आया, उसने टिकट चेक करने के लिए आया कि सब अपनी सीट में बराबर बैठे हैं कि नहीं बैठे हैं, और सबका उसने लगेज को मैनेज कराया और सबके टिकट चेक किए कि सबके पास में टिकट्स है कि नहीं है। ओके, अब आप देख सकते हो ये कहाँ का सीन है, ये ट्रेन के अंदर का जो कोच होता है ना, ये उसका सीन है। ऊपर आप देख रहे हो वहाँ पे लगेज रखा हुआ है, सामने दूसरी फैमिली भी बैठी हुई है जो कहीं दूसरी जगह जाने वाली है, और जो वाइट कलर के कैप में और ब्लैक कलर के कोट में है वो कौन है? वो टीसी है, टिकट चेकर है। ओके स्टूडेंट, फिर अभी जैसे ही वो लोग सारे एडजस्ट हो गए तो उन लोगों ने अपनी जो ओमाना थी वो कहाँ बैठ गई? शी आप देख सकते हो पिक्चर में ओमाना ऑलरेडी कहाँ बैठी हुई है, वो विंडो के पास में बैठी है और वो विंडो पे बैठ के और वो बाहर के क्या देख रही है? She is watching the scenes of the outside. वो आउटसाइड के जो सीन है वो उसको देख रही है। और अभी वो क्या बता रही है कि तुरंत ही जैसे ही उन लोग बैठे थोड़ी देर में अम्मा ने क्या किया, उसने लंच बॉक्स खोल दिया। Okay, now here you can see this is the picture of which here Omana is sitting. This is sixteenth May. कौन सी डेट है? सिक्सटीन्थ मई है। और ओमाना कहाँ बैठी है? She is sitting near the window. मतलब उसने खाना खाया, उसकी मम्मा ने खाने में क्या क्या रखा था? She has kept the dhokla, chutney, lemon rice, मिठाई ये सब रखी थी। तो ओमाना ने उसको खाने के बाद में वो विंडो के पास में बैठ गई और बाहर वो क्या देख रही है? फील्ड्स को देख रही है, खेतों को देख रही है। और वो क्या बता रही है, ऐसा लग रहा है कि सारी चीज़ें जो है वो ट्रेन के साथ में, मतलब जो फील्ड्स हैं, ट्रीज़ हैं, बाहर के जो हट्स दिख रही हैं, वो सब ऐसा लग रहा है ट्रेन के साथ में भाग रही हैं, अपोजिट डायरेक्शन में सारी चीज़ें भाग रही हैं। अब वो क्या बोल रही है, it is really very hot, अभी बहुत गर्म हो गया है। And now that it is evening there is some breeze. अभी वो कह रही है कि पहले बहुत गर्म था पर अब इवनिंग का टाइम हुआ है और सन जो है वो स्लोली सेट कर रहा है, तब थोड़ा सा ब्रीज चली, ठंडी हवा चलना स्टार्ट हुई। Now what she is saying, now the sky has become orange. अभी आपको कौन सा सीन दिख रहा है? This is a scene of a station. ये स्टेशन का सीन है और कौन सा स्टेशन आया है? वलसाड़ स्टेशन आया है। द ट्रेन स्टॉप, वहाँ पे दो मिनट के लिए ट्रेन स्टॉप हुई और in a short time there was a much noise, चाय, गरम चाय, one man was calling बटाटा बड़ा, बटाटा बड़ा। अभी क्या हुआ, स्टेशन पे ट्रेन रुकी वलसाड़ स्टेशन में, तो वहाँ पे किसकी आवाज़ आने लगी? चाय चाय, मीन्स चाय person was selling the chai, बटाटा बड़ा, पूरी शाक, ठंडा दूध। So what did Omana take? Omana के फादर ने नीचे उतर के क्या लिया? कुछ बनानाज और चीकूज, means his father, Omana's father has bought the fruits only wind from window itself. Window से ही ले लिया, वो नीचे नहीं उतरे, उन्होंने विंडो से ही पैसे दे के और फ्रूट्स खरीद लिए। ओके, और ओमाना ने पहले क्या देखा था? फील्ड्स के पास में ऑरेंज स्काई देखा था। Okay, now see this is a scene of a this is a scene of a railway station. Railway station का सीन है ये। वहाँ पे क्या हुआ है, देव मतलब उसके कुछ फ्रेंड्स बन गए थे और वो लोग कहाँ जा रहे थे? They were going in the Kozhikode और उनके पास में कुछ बुक्स थी, वो बुक्स को उनने पढ़ने के लिए दी।
और वो ओमाना थोड़ी देर बाद में क्या हुआ, खाना पीना खाने के बाद में she went to brush her teeth but there was no water in the bathroom. Bathroom में पानी नहीं था। Somebody said that it will be filled on the next station, big station. अभी आप देख रहे हैं ट्रेन जो है बिग स्टेशन में खड़ी हुई है और वहाँ पे वो क्या करेंगे, पानी फिल करने के लिए ट्रेन वहाँ पे रुकी, क्योंकि टॉयलेट में और बाथरूम में पानी नहीं आ रहा था। और जिन लोगों को कुछ खाने पीने का सामान है या जिनके पास डिनर नहीं है तो वो लोग स्टेशन पे उतर के वो डिनर को ले सकते हैं। Okay students, so this was the end of six chapter number six. Now we will go for chapter number seven, from the window. अभी जो है ओमाना है वो क्या करेगी, विंडो के पास बैठी है और विंड वो क्या क्या देख रही है, कौन कौन से स्टेट में पहुंचेगी, ये सारी चीज़ें उसने इस इस चा, इस चैप्टर में बताई हैं। That's why the name of the chapter is from the window. मतलब विंडो से ही बैठे बैठे वो सारी चीज़ें देखेगी। और वो किसके लिए लिख रही है letter, she is writing a diary for the for her friend Radha. वो लिख के ले जाएगी तो राधा को वो सारी चीज़ें दिखाएगी। Now it is a morning now. अब क्या हो गया है, सुबह हो गई है। वो जल्दी रात को जल्दी सोने चली गई थी क्योंकि बाहर सब कुछ आउटसाइड जो था, खिड़की पे बैठी थी वो ओमाना, तो बाहर सब चीज़ कैसा था, अंधेरा हो गया था। और जब आ, वो सवेरे उठी तो उसने क्या देखा, कौन सा स्टेशन था, it was a Madgaon station. कौन सा स्टेशन था, मडगांव। और उसको कैसे पता चला, क्योंकि प्लेटफॉर्म में वहाँ लिखा हुआ होता है ना बोर्ड के ऊपर, उसको देख के पता चला। और अब वो उसके अप्पा ने बताया कि अब हम कौन से स्टेट से जा रहे हैं, गोवा के स्टेट से जा रहे हैं। अभी अब आपको क्या दिख रहा है, you can see the fields, आपको दिख रहा है ना। अब उसके बाद फिर से ट्रेन स्टार्ट हुई, उन लोगों ने एक, एक स्टेशन पे ट्रेन रुकी। So they whole family has taken the tea and again now the train has started. Now it is so beautiful outside. अब बाहर का जो सीन है वो बहुत सुंदर है। How it is, it is green everywhere. आपको ये पिक्चर में सामने स्क्रीन में दिख रहा है ना, चारों तरफ ग्रीनरी है, फील्ड्स हैं और सॉइल है, रेड सॉइल है, ग्रीन क्रॉप्स हैं। तो it is looking very much beautiful and hills covered with trees. और जो छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं वो काहे से ढकी हुई हैं, वो सब ट्रीज से ढकी हुई हैं। और वो क्या बोल रही है, कहीं कहीं पे मुझे स्मॉल पॉन्ड्स भी दिख रहे हैं and behind the hills more water, और कहीं कहीं पानी मुझे सब तरफ दिखाई दे रहा है। I can't make out if it is a river और द सी. वो ऐसा बोल रही है कि बहुत पानी है पर मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं इसको क्या बोलूँ, रिवर बोलूँ या सी बोलूँ। And the air is very cooler, she is saying the air is cooler and not so dry as in Ahmedabad. What she is telling that here now in which state she is, she is uh, uh, means going from the Goa state. So the air is very cooler. Which now what she is saying कि अहमदाबाद में ऐसी हवा नहीं होती because Ahmedabad it is hot, it is very hot there. Now you can see the picture of a level crossing. आपको किसकी पिक्चर दिख रही है, लेवल क्रॉसिंग की पिक्चर दिख रही है। Now she is saying that means on the railway crossing on both the side the vehicles are standing. You can see in the picture, आप पिक्चर में देख सकते हो दोनों तरफ व्हीकल्स खड़े हुए हैं और जो गेट है वो बंद है। ट्रक्स खड़े हैं, ऑटो रिक्शाज हैं, साइकिल वाले हैं, कार पर्सनस हैं, सब लोग खड़े हुए हैं, टोंगाज हैं, बुलक कार्ट्स हैं। Some people do not switch off their engines. अब वो क्या बोल रही है, कुछ जो पीपल्स हैं जिनके पास में व्हीकल्स हैं उन लोगों ने अपने इंजन्स को बंद नहीं किया है and they are waiting for opening the gate and because of that what is happening, the smoke and noise is going on. अभी इंजन चालू है तो उसमें से धुआँ भी निकल रहा है और उसकी वजह से नॉइस भी हो रही, तो नॉइस पॉल्यूशन हो रहा है। और वो क्या बोल रही है, वो कुछ लोगों को देख रही है जो लेवल क्रॉसिंग बंद होने के बावजूद भी वो लोग लेवल, लेवल क्रॉसिंग को क्रॉस कर रहे हैं and that is very dangerous, वो बहुत खतरनाक हो सकता है। ओके, now कौन सा डे था, सिक्सटीन्थ मई था। अब फ्रॉम the window chapter में हम आए तो कौन सा डे आ गया, सेवनटीन्थ मई आ गया। Now here you can see the bridges, आपको दो ब्रिजेस दिख रहे हैं ना, दो टाइप के ब्रिजेस दिख रहे हैं। Now what she is telling that I have, our train is going on. Now when she was sitting, अब वो ट्रेन में बैठी तो एकदम से उसको खुड़ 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 की साउंड आई और जैसे ही उसने देखा तो उसको क्या लगा कि उसकी जो ट्रेन थी वो बहुत बड़ी रिवर के ऊपर से क्रॉस कर रही थी। और वो किसके ऊपर से क्रॉस कर रही थी, ब्रिज के ऊपर से क्रॉस कर रही थी। And it was sounded very different. अब उसका साउंड जो था वो बहुत अलग था। And the water down below, when I first look down I felt giddy. जब उसने पहली बार नीचे देखा तो उसको बहुत डर लगा। अभी आपको यहाँ पे कौन से ब्रिजेस दिख रहे हैं, दो तरीके के, एक आयरन ब्रिज और एक सीमेंट ब्रिज है। Now see this is a picture of a tunnel. अब ये कौन सी पिक्चर है, ये टनल की पिक्चर है। अब what she is saying कि after breakfast I climbed up to the, uh, upper berth to read my comics. अभी जब उसने उसकी ट्रेन जो थी वो ब्रिज के ऊपर से क्रॉस हुई तो उसने क्या किया, ब्रेकफास्ट लिया और वो ऊपर बर्थ पे चली गई बुक्स रीड करने के लिए। It was a bright and sunny outside, मतलब जब वो ऊपर चढ़ी थी तो एकदम, अ, ब्राइट था और सनी था, मतलब एकदम खुला मौसम था। सडनली क्या हुआ, एकदम से सब चीज़ डार्क हो गई तो वो घबरा गई। तो किसी, उसने क्या सुना कि किसी ने क्या बोला कि अब हम टनल्स के अंदर से जा रहे हैं। अब आप पिक्चर में देख सकते हो ना, you can see in the picture the train is entering inside the tunnel and these tunnels are made by cutting the mountains. Mountains जो होते हैं ना उनको कट करके उसके अंदर से टनल्स बनाए जाते हैं ताकि ट्रेन वहाँ से पास हो सके और पूरा माउंटेन भी कट नहीं करना पड़ता है उनको। So the tunnels seem to go on and on. ऐसा उसको ऐसा लग रहा था कि हम तो अंधेरे में ही चले जा रहे हैं। As were the day light again. और फिर थोड़ी देर में क्या हुआ, टनल ख़त्म हुआ और वो लोग सनी डे में आ गए। अब उसके बाद क्या हुआ, थोड़ी थोड़ी ही देर में टनल्स आ रहे थे, अलग अलग टनल्स बार बार आ रहे थे और अब उसको मज़ा आ रहा था टनल्स के अंदर जाने में। Okay student, now here is some questions are there. This is on page number Fifty nine fifty nine page पर नंबर पे आप देख सकते हो। This is there language and where it is spoken, कौन सी लैंग्वेज है और कहाँ ये बोली जाती है। मलयालम कहाँ बोली जाती है? केरला में बोली जाती है। कोंकणी ये कहाँ बोली जाती है? गोवा में बोली जाती है। मराठी, मराठी कौन से स्टेट में बोली जाती है? महाराष्ट्र में बोली जाती है। Then Gujarati, yes obviously आपका स्टेट है, आपको मालूम ही होगा कि इसको कौन सा, यहाँ पे कौन सा स्टेट है। गुजराती कहाँ बोली जाती है? गुजरात में बोली जाती है। Then Kannada, Kannada कौन से स्टेट में बोला जाता है? कर्नाटक स्टेट में। ओके स्टूडेंट, तो आपने अगर ये क-, लिखा नहीं है अपने टेक्स्ट बुक में, so you can write it in your text book as it is helpful in you in the future also and it might be come in the exam also. आपको एग्जाम में भी पूछा जा सकता है और आपको आगे भी ये आपको हेल्पफुल होगा आपको आगे की क्लासेस में पढ़ने के लिए। Now see the next question, what do you call them? Your mother's sister, आपकी मम्मी की सिस्टर को आप क्या बुलाते हो? मासी। Your mother's mother, आपकी मम्मी की मम्मी क्या बुलाते हो आप उनको? नानी। Your father's sister, आपके फादर की सिस्टर को क्या बुलाते हो आप? बुआ या फुई बोलते हैं। ओके, your father's mother, आपके फादर की मदर को आप क्या बोलते हो? दादी बोलते हैं। ओके स्टूडेंट, सो अब आपको समझ में आया ना कि ये भी अगर आपने नहीं लिखा, if you have not written you can write in your text book. Okay, and again I am repeating your, your mother's mother, sorry your mother's sister मासी, your mother's mother नानी, your father's sister बुआ, your father's mother दादी। Okay students, hope you all have written. अब तक आपने लिख लिया होगा। I am, I am damn sure that you all have written before only. आपने पहले से ही लिख रखा होगा और अगर जिन लोगों ने नहीं लिखा हुआ है तो अब उन लोगों ने लिख लिया होगा। Okay student, okay now I am going to ask you some question related this only. इससे रिलेटेड मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ। What is your father's father called? आपके पापा के पापा को आप क्या बोलते हो? Okay, your father's father and your mother's brother, आपके पापा के पापा को आप क्या बुलाते हो और आपके मम्मी के ब्रदर को आप क्या बुलाते हो? Okay student, so I am waiting for your answer. Again I am repeating the question, your father's father what you call and your mother's brother what you call. You have to write the answer in the comment box. Now the eighth chapter, we have come to the eighth chapter, uh, that is reaching grandmother house. अभी जो ओमाना थी वो कहाँ के लिए निकली थी? अपने ग्रैंडमदर के घर जाने के लिए निकली थी और वो पूरे रास्ते में क्या लिख रही है? डायरी लिख रही है। किसके लिए? राधा के लिए। अब वो त-, अपनी ग्रैंड मदर के हाउस के आसपास पहुँच चुकी है। तो अब वो उन वहाँ के बारे में, वहाँ का सीज़न कैसा है, वहाँ पे कैसे, वहाँ का एटमॉस्फेयर कैसा है, इन सब चीज़ों के बारे में वो बताएगी। Now what she is telling that after a long journey we reach Kottayam in the night. Night में वो कहाँ पहुँची? कोटियाम पहुँच गई। Valiyamma house was not from. Valiyamma कौन है? ओमाना की, ओमाना की बुआ है, बस ओमाना के फादर की सिस्टर है। वो उनके घर में कहाँ से पहुँचे? कोटियाम में वो स्टेशन पे उतर गए और वहाँ से वो लोग रात में कहाँ पहुँचे? वली अम्मा के घर पे पहुँच गए। कहाँ से गए थे वो लोग सारे के सारे? They went with the auto rickshaw, two auto rickshaw. अभी आपको स्क्रीन में ऑटो रिक्शास की पिक्चर दिखेगी। तो उन लोगों ने टू ऑटो रिक्शा में अपना लगेज रखा, सारे लोग बैठ के और कहाँ पे पहुँचे? वली अम्मा के घर पे पहुँच गए रात में। तो अभी रात का टाइम था ना, और वो ओमाना दो दिन से जर्नी कर रही थी, तो she was very tired, वो बहुत टायर्ड थी, थकी हुई थी। तो उसने क्या किया, जैसे ही वो अली अम्मा की, now here you can see in the auto, they are sitting in the autos, they have taken the two autos and they are going to the Vali Amma's house. और हुमाना जो थी वो बहुत टायर्ड थी टू दो दिन की जर्नी में। So what she did, she took a bath and she slept. She didn't even eaten the food also. उसने खाना भी नहीं खाया और वो सो गई। और उसको ऐसा लग रहा था कि मैं अभी सोई हूँ और मेरी अम्मा ने मुझे उठा दिया। Means she was thinking that now only I have slept and again my mother is waking me up. अम्मा मीन्स उसकी मदर ने उसको उठाना शुरू किया कि we got ready, took our luggage and went to the bus stand. अभी उन लोगों ने सब तैयार हुए, अपना लगेज लिया और सब के सब कहाँ चले जा रहे थे? बस स्टैंड जा रहे थे। और अब इस बार उनके साथ कौन था? वली अम्मा फैमिली, मीन्स ओमाना की जो फुई थी उनकी भी फैमिली अब उनके साथ में थी। तो ऑल टुगेदर वो लोग कितने पीपल हो गए थे अब? They all together they were all ten people. और उनके पास में बहुत सारा लगेज भी था and they were having a lot of luggage also. Okay students, आप till here you all understand, आपको सब अच्छे से समझ में आया। अब वो लोग कहाँ जा रहे हैं? अभी वो लोग कहाँ पहुँचने वाले हैं? They are going to reach the bus stand. वो बस स्टैंड में पहुँचेंगे और फिर वो किस कहाँ पे बैठेंगे? They will sit on the bus. अभी बस में बैठने पे क्या हुआ, कंडक्टर आया, अप्पा ने सबकी टिकट्स खरीद ली और सबके सब बस में बैठ गए। अब बस में बहुत भीड़ थी तो ओमाना के जो पैर थे वो कैसे हो गए थे? स्टिफ हो गए थे, एक जैसे बैठे बैठे उसके पैर दुखने लग गए थे। और अब जैसे ही बस एक रिवर के किनारे and I could I thought that we had finally reached Ammuma's village, but no, our travel had not ended yet. अब जब भी बस ने उनको लास्ट स्टॉपेज पे उतारा ना, तो उसको क्या लगा ओमाना को, she thought that this is the end. अब वो अपनी दादी के घर में पहुँच गई है, पर what she is saying, no, this was not the end, still I have to move more. तो उनको जो बस ने था कहाँ पे, वाटर साइड में उतारा। अभी आपको स्क्रीन में दिख रहा है ना, एक बड़ी सी बोट है, उसमें बहुत सारे लोग बैठे। तो आ, वली, सॉरी, ओमाना और उसकी फैमिली पूरे के पूरे काहे में बैठ गए, बोट में बैठ गए। और ओमाना जो थी वो बोट की जो रेलिंग्स होती, साइड जो होते हैं ना, उसको पकड़ के खड़ी हो गई। Now what she is saying, this is, this boat is called the ferry, उसको फेरी बोला जाता है। ओके स्टूडेंट, तो अब आपने देखा ना कि वो लोग किस, ओमाना ने किस किस चीज़ पे जर्नी की। First of all in the train, then in auto rickshaw, then in bus and then in the boat. Boat को Hindi, sorry, in Kerala they use to call the ferry, ferry बोला जाता है किसको, जो वहाँ पे बोट होती ना। और उसने क्या देखा, वो बोट पे चल के जा रही थी तो उसने क्या देखा, कोकोनट ट्रीज देखे, पानी देखा, लोगों को देखा जो, और वहाँ का जो ड्रेसिंग सेंस था वो भी चेंज हो गया था। Now students on the screen, so and in the last she reached, मतलब वो जब रिवर के दूसरे साइड पे पहुँच गई तो वहाँ पे वो लास्ट में अपने ग्रैंड मदर के हाउस में पहुँच गई। Now students on the screen you can see the tickets. आपको टिकट दिख रही है, this is a railway ticket. ये कौन सी टिकट है, रेलवे की टिकट है। अब इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन दी होती हैं which I will tell you. अभी मैं आपको वो इन्फॉर्मेशन दिखाती हूँ, कुछ उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपको टिकट में देख के ही पता चलते हैं। Now see that question, the train number. अब जो टिकट है, टिकट में आप देखोगे, आपने टेक्स्ट, आप अपनी जो टेक्स्ट बुक है उसको ओपन करो, उसमें पेज नंबर 63 पे ये दिया है। तो टिकट ट्रेन नंबर क्या है, 9037। Date of the start of the journey, journey कब स्टार्ट हुई, 24/12/2006। The berth and the coach number, तो बर्थ नंबर क्या है, 21, 23 and 22, and the coach number is A one. Now the fare, the cost of the train, train का कॉस्ट कितना था, 2578 रुपीज़ उसका कॉस्ट है। और द डिस्टेंस इन किलोमीटर, मतलब कितना लंबी जर्नी है, कितने किलोमीटर की जर्नी थी, तो वो 643 किलोमीटर्स की जर्नी थी। ओके स्टूडेंट, तो ट्रेन में इतनी सारी सब इन्फॉर्मेशन हमारे पास में हमको देखने को मिलती है, और इसीलिए टिकट्स हमारे पास होती है ना, तो उसमें ये सारी इन्फॉर्मेशंस होती हैं। और टिकट इस बात का एविडेंस होता है कि हम कौन सी ट्रेन में जर्नी करके आए हैं और उसका कि, कितने पैसे लगे हैं, कौन सी डेट को जर्नी स्टार्ट हुई, कौन सी उसमें कौन सी सीट नंबर हमको मिला, ये सारी चीज़ें हमारे उसमें होती हैं, हमारे ट्रेन की जो टिकट होती है ना उसमें होती है। Okay student, so now I hope you all have understood the chapter nicely. आपको सारी चीज़ें चैप्टर में अच्छे से समझ में आ गई हैं। ये तीनों चैप्टर का रिकैपुलेशन एक साथ हुआ। Why? Because it was related with each other. Okay student, so now I will ask you some questions. What is the name of the boat in Kerala? Kerala में बोट को क्या बोला जाता है, उसका नाम आपको मुझे बताना है। And how many members were going to grandmother's house? Grandmother के हाउस में कितने, कितने लोग जाने वाले थे? Okay student, so up till then take care of your health, watch the videos, complete your C Ws, have a nice day. Allah Hafiz.